ग्यारह दिनों तक ना तो किसी को रोना है और ना ही किसी को हंसना है, ना ही पार्टी करना है और ना ही शराब पीना है। परिजन के मरने पर भी जोर जोर से नहीं रोना है और ना ही कोई ऐसा कार्यक्रम करना है जिससे लोग खुश हो। यह सब हम नहीं कह रहे हैं आपको, बल्कि यह आदेश है North Korea के राजा का उनके अपनी प्रजा के लिए। कितना डरावना है ना, यह सोचिए और खुश हो जाइए अपने भारतीय होने पर, क्योंकि लोकतंत्र और प्रजातंत्र से चलने वाला यह देश और इस देश में जन्म लेने वाला हम जैसे लोग बहुत ही भाग्यशाली हैं। एक दिन के लिए भी यदि किसी पर इस तरह का रोक लगाया जाए तो यह बिल्कुल नैतिक हनन कहलाएगा। लेकिन North Korea के राजा को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वहाँ के लोग क्या सोचते हैं। लोगों की परवाह न करने वाला राजा कभी देश का भला कर ही नहीं सकता है और यह सच्चाई भी है। North Korea में लोगों को हंसने, रोने और पार्टी करने पर 11 दिनों तक के लिए रोक लगा दिया गया है। तो आज सुनी अनसुनी में कहानी North Korea की, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आखिर वहां 11 दिनों तक इतने सख्त नियम क्यों लगाए गए और इसके बाद और इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है। लेकिन शुरू करने से पहले नमस्कार, मेरा नाम अभिषेक कुमार है और आप rebel news india का स्पेशल सेगमेंट सुनी अनसुनी देख रहे हैं। North Korea हमेशा से अपने कारनामों की वजह से सुर्खियों में रहता है और एक बार फिर North Korea के राजा किम जोंग उन ने जो फैसला लिया है उसी वजह से North Korea सुर्खियों में है। सुनी अनसुनी के इस एपिसोड में हम आपको पुराने सुनी अनसुनी कहानियां खबर बताते हैं, लेकिन जब पढ़ने के दौरान मैंने North Korea के राजा का यह आदेश देखा तो मैंने सोचा इसे आपको बताया जाए, बताया जाए कि कैसे एक राजा सत्ते के नशे में चूर होकर अपने ही देश के लोगों को परेशान कर रहा है। यहाँ शायद परेशान शब्द भी गलत होगा। North Korea में जो हो रहा है वह एक तानाशाही है, जिसे सुनने मात्र से ही लोगों को घुटन महसूस होने लगती है। जी हाँ, North Korea के शासक किम जोंग उन ने अपने पिता और पूर्व शासक किम जोंग इल के 10वीं बरसी पर लोगों को शोक मनाने का आदेश दिया है। इस आदेश में कहा गया है कि North Korea का कोई भी व्यक्ति 11 दिनों तक ना तो रोएगा और ना ही हंसेगा। इस 11 दिनों के दौरान यदि कोई North Korea में कार्यक्रम करता है तो उस पर आपराधिक मामला दर्ज किया जाएगा और उसे जेल भेज दिया जाएगा। इसके अलावा इस नियम के लागू होने के दौरान यदि किसी व्यक्ति की मौत हो जाती है तो उसका अंतिम संस्कार 11 दिनों के बाद किया जाएगा और उनके परिजन को इन 11 दिनों के दौरान मरने वाले व्यक्ति के लिए शोक नहीं मनाएंगे, बल्कि सिर्फ और सिर्फ पूर्व शासक किम जोंग इल के लिए शोक मनाएंगे। अब आप सोचिए कि सत्ता के नशा में कोई शासक कैसे अपने ही प्रजा के नैतिक मूल्यों का हनन करता है और प्रजा की भी मजबूरी है कि वह शासक के सामने कुछ नहीं कह सकता है, क्योंकि जब शासक तानाशाह हो जाता है तो वह प्रजा को प्रजा नहीं समझता। हालांकि यह North Korea के लोगों के लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि हर साल North Korea के लोग अपने पूर्व शासक किम जोंग इल के बरसी पर 10 दिनों का शोक मनाते आए हैं। जी हाँ, North Korea के वर्तमान शासक किम जोंग उन अपने पिता के मरने के बाद हर साल उनके बरसी पर 10 दिनों का देशव्यापी दुख मनाते रहे हैं।
इस बार किम जोंग इल की दसवीं वर्षी है, इसलिए वहां के शासक ने लोगों को एक दिन अधिक शोक मनाने के लिए कहा गया है। मीडिया रिपोर्ट की माने तो जो व्यक्ति इस आदेश का पालन नहीं करता है उसे जेल भेज दिया जाता है और कई रिपोर्टर ने तो यह भी दावा किया है कि जेल भेजे जाने वाले व्यक्ति को फिर देश में कभी देखा ही नहीं गया। North Korea ने लोगों को, North Korea के लोगों के लिए यह नियम भले ही नया ना हो, लेकिन हमने जब यह खबर पढ़ा था तो मेरे लिए यह बिल्कुल नया और डरावना था। मैं सोच में पड़ गया था कि आखिर कोई शासक इतना क्रूर कैसे हो सकता है। और इसी सिलसिले में जब मैंने वहाँ के बारे में और अध्ययन किया तो पाया कि North Korea के लोगों को इस तरह के कई ऐसे नियम को वह काफ़ी समय से झेल रहे हैं, जो काफ़ी डरावना है। रिपोर्ट के अनुसार North Korea के लोगों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और हर हाल में वहाँ के लोगों को शासक के नियमों का पालन करना होता है। वहाँ के लोगों को खुद से पहले और खुद के जान से ज़्यादा शासक के फ़ोटो का ख्याल रखना होता है। एक बार जब वहाँ एक व्यक्ति के घर में आग लग गया था और उस आग के चपेट में उसका बच्चा फंस गया था, तब उसने अपने शासक के तस्वीर से ज़्यादा अपने बच्चे की जान बचाना ज़रूरी समझा और उसका खामियाजा उसे ऐसा भुगतना पड़ा जिसका उसने कभी कल्पना भी नहीं किया होगा। बताया जाता है कि उस व्यक्ति को अपने बच्चे की जान बचाने और तस्वीर को न बचाने के जुर्म में जेल भेज दिया गया और उसके बाद वह व्यक्ति देश में कभी दिखा ही नहीं दिया। सीधा सा अर्थ यह समझ लीजिए कि जो भी व्यक्ति शासक को भगवान नहीं मानता है उसे वहाँ के शासक किम जोंग उन भगवान के पास भेज देते हैं। अब ऐसा शासक देश के लोगों के लिए कितना विकास करेगा, इसका अंदाज़ा आप लगा चुके होंगे। कई रिपोर्ट ने यह भी दावा किया है कि वहाँ के लोगों की स्थिति काफ़ी दयनीय है, क्योंकि लोग हमेशा भय के माहौल में जीते हैं। North Korea ने अपने कारनामों की वजह से हमेशा सुर्खियों में रहता है और एक बार फिर किम जोंग उन ने अपने पिता के वर्षी पर ऐसा कारनामा किया जिसके वजह से एक बार फिर यह देश सुर्खियों में है। ग्यारह दिनों तक लोगों को ना तो रोना है, ना ही हंसना है, ना ही शॉपिंग करना है और ना ही पार्टी करना है। और सबसे हैरान करने वाली बात तो यह है कि किसी परिजन के मरने पर लोग को दुख भी नहीं मना सकते हैं वहाँ के लोग, और उसका सौ ग्यारह दिनों तक घर के अंदर रखना है। लाश को एक या दो दिन के लिए अंदर रखने में कितनी कठिनाई होती है यह बात हर किसी को पता है। ऐसे में लाश को ग्यारह दिनों तक घर के अंदर कैसे रखा जाएगा और इससे उसके परिवार को कौन-कौन सी बीमारी हो सकती है, यह भी एक चिंता का विषय है। हालांकि हम यहाँ से बस ईश्वर से प्रार्थना ही कर सकते हैं कि, और ईश्वर से प्रार्थना करते भी हैं कि वहाँ के लोगों को इन ग्यारह दिनों के लिए सुरक्षित रखे। यह कहानी हमारे लिए प्रकाश पोएट्री के ओम प्रकाश ने लिखी है। मेरा नाम अभिषेक कुमार है और कैमरा के पीछे खड़े हैं मेरे मित्र पंकज झा। अगले सप्ताह फिर आपसे मुलाकात होगी किसी सुनी अनसुनी किस्से के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।
Thanks for watching Rebel News India. Stay tuned for more updates. Don't forget to like, share and subscribe.